जय हिंद दोस्तों, कमेंट में जय हिंद जरूर लिखे। दोनों पैर गंवा चुके kargil hero दीपचंद की कहानी। अफसरों से कहा था राशन मिले न मिले गोला बारूद कम न हो, तोलोलिंग पर उड़ाए थे दुश्मन के बनकर। दीपचंद हरियाणा के रहने वाले हैं। 26 जुलाई सन 1999 को भारतीय सेना ने पाकिस्तान को हराकर कारगिल की जंग जीती थी। हर साल इस दिन को kargil vijay diwas के रूप में मनाया जाता है। 8 मई 1999 को शुरू हुई कारगिल जंग 26 जुलाई 1999 को पाकिस्तान की हार के साथ खत्म हुई थी। इस युद्ध क्षेत्र का मुश्किल टास्क था तोलोलिंग पर कब्जा, मगर तोलोलिंग पर तिरंगा फहराया गया। अब दुश्मन के बंकरों को अपनी तोप से उड़ाने वाले तोपची नायक दीपचंद प्रख्यात ने रणभूमि की शौर्य गाथा सुनाई है। दीपचंद रायपुर में kargil vijay diwas के कार्यक्रम में शामिल होने रायपुर पहुंचे हैं। दीपचंद अपनी यूनिट में सबके फेवरेट जवान थे। सबको अपनी गायकी और शेरो शायरी के हुनर से एंटरटेन किया करते थे। जब कारगिल की लड़ाई चल रही थी, टैंक और बड़ी बंदूकों के साथ दीपचंद की टीम दुश्मनों के बनकर तबाह कर रही थी। दीपचंद बताते हैं, एक बार उनके अफसरों ने हालचाल लिया। तब जंग के मैदान में दीपचंद ने कहा था, साहब राशन भले मिले न मिले, गोला बारूद भरपूर मिलना चाहिए। दीपचंद हरियाणा के रहने वाले हैं। दीपचंद ने जंग के वक्त का एक किस्सा बताते हुए कहा, जब मेरी बटालियन को युद्ध के लिए मूव करने का ऑर्डर मिला था तब हम बहुत खुश हो गए थे। पहला राउंड गोला मेरी गन चाली दो से निकला था तोलोलिंग पोस्ट पर और वही पहला ही गोला हिट हो गया था। हमने इस मूवमेंट में आठ जगह गन पोजीशन चेंज किया। हम अपने कंधों पर गन उठाकर लेकर जाते थे। हमारी बटालियन ने दस हजार राउंड फायर किए। मेरी बटालियन को बारह गैलेंट्री अवार्ड मिला और हमें कारगिल जीतने का सौभाग्य मिला। ब्लास्ट में गंवाए दोनों पैर और एक हाथ। कारगिल की लड़ाई के बाद संसद पर हमला हुआ था। उस दौरान देश की सीमाओं पर भारतीय सेना को रिप्लाई किया गया था। दीपचंद राजस्थान की सीमाओं पर तैनात थे तो क्लियर करते वक्त अचानक गोला बारूद में आग लग जाने की वजह से ब्लास्ट हो गया। इसी ब्लास्ट में दीपचंद के दोनों पैर और एक हाथ बुरी तरह से जख्मी हो गए, जिन्हें इलाज के दौरान काटना पड़ा। Chief of defence staff Bipin Rawat भी दीपचंद की बहादुरी के कायल थे। दीपचंद बताते हैं कि उनकी पत्नी से उन्होंने यह बात छिपाई थी। वह जब भी अस्पताल आती थी उनके साथी उनके पैरों पर तकिया लगाकर चादर ढक दिया करते थे ताकि बीवी को यह पता ना चले कि पति के दोनों पैर नहीं रहे। कुछ वक्त बाद समय बीता और पत्नी को दीपचंद ने अपने शारीरिक नुकसान के बारे में बताया। वक्त भी जाने की वजह से दुख थोड़ा कम हुआ। दुखद संयोग ही रहा कि दीपचंद अपनी यूनिट में क्रॉस कंट्री यानी कि लंबी दूरी की दौड़ अक्सर जीता करते थे। हादसे ने उनके पैरों को ही छीन लिया। मगर आज दीपचंद निराश नहीं होते। वह अक्सर लोगों को मोटिवेट करते हैं, जो मिला उसे सौभाग्य मानते हैं। अगला जन्म सैनिक का ही मिले। शारीरिक नुकसान की वजह से भारतीय सेना में कम समय ही दीपचंद अपनी सर्विस दे पाए। वो कहते हैं कि इस जन्म में एक आस अधूरी रह गई। मैं भगवान से हर रोज प्रार्थना करता हूं कि जब अगला जन्म मिले तो मैं भारतीय सेना का सैनिक ही बनूं, ताकि देश की सेवा में एक बार फिर से खुद का योगदान दे सकूं। दीपचंद अगला जन्म भी सैनिक के रूप में चाहते हैं। हिसार के गांव के पाबड़ा निवासी lansnayak deepchand वर्ष उन्नीस सौ नवासी में सेना में भर्ती हुए और कश्मीर में सेना के कई जोखिम भरे ऑपरेशन में शामिल रहे हैं। Chief of army staff Bipin Rawat ने kargil diwas पर कारगिल में सराहना भी की थी। रायपुर में एक्स आर्मी फाउंडेशन के पूर्व सैनिक दिनेश मिश्रा और उनके संगठन के लोगों द्वारा kargil vijay diwas के उपलक्ष्य में दीपचंद का सम्मान किया गया।